Hi everyone, welcome back to cumin curry. मैं हूं आप सभी की फूडी फ्रेंड अमिता और आज हम बनाने वाले हैं एकदम करारे खस्ता गर्मा गर्म aloo ki kachori और उसके साथ बाज़ार में मिलने वाले खट्टे आलू की सब्ज़ी। तो दोनों ही रेसिपी इसी वीडियो में हम सीखने वाले हैं, तो वीडियो को स्किप तो बिल्कुल भी ना करें। साथ ही में अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसी तरीके की और भी रेसिपीज़ के लिए चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे भी आप ऐसी ही रेसिपीज़ देख पाए। ये khasta kachori और आलू की सब्ज़ी साथ में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, एकदम चटपटी रेसिपी है ये। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए दोस्तों बनाना शुरू करते हैं, सीखते हैं आज की कचौरी और आलू की सब्ज़ी की रेसिपी। सबसे पहले हम बना लेते हैं कचौरी के साथ खाए जाने वाले खट्टे आलू की सब्ज़ी। तो यहाँ पे मैंने कुकर में टू टेबल स्पून के जितना नॉर्मल रिफाइंड ऑयल लिया है, आप किसी भी तेल में बना सकते हैं। इसमें जाएगा एक छोटा चम्मच के जितना ज़ीरे का तड़का और इसी के साथ वन टेबल स्पून के जितना ये मैं हींग डाली हूँ। हींग बहुत अच्छे से मैं डालती हूँ क्योंकि मुझे आलू की सब्ज़ी में हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है, तो मैंने बहुत ही अच्छे से डाला है। दो तेज पत्ते और वन टेबल स्पून के जितना जो धनिया के बीज आते हैं उसको हल्का सा मैंने कूट के डाला है, क्रश करके डाला है। और इसी के साथ वन टेबल स्पून के जितना जो सौंफ आती है वो भी मैंने हल्का सा कूट के डाला है, क्रश करके डाला है। यहाँ पे दो इंच के जितना अदरक का टुकड़ा है जिसके साथ दो से तीन लाल सूखी मिर्च थी जिसको मैंने थोड़ा सा कूट के डाला है। इस सब्ज़ी में लहसुन प्याज हम नहीं यूज़ करने वाले हैं क्योंकि बाहर ये इसी तरीके से बनती है। तो जो चीज़ें मैंने अभी डाली आपको वो ज़रूर डाली, उसी से फ्लेवर आता है। और सब्ज़ी को बॉडी देने के लिए यहाँ पे ये मैंने सीक्रेट इंग्रेडिएंट डाला, ये वन टेबल स्पून के जितना बेसन है। बेसन को हल्का सा भून लें, इससे आपकी सब्ज़ी काफ़ी रिच बनती है। तुरंत ही आप देखोगे थोड़ा थोड़ा गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। अब इसमें हम बाकी के मसाले डालेंगे। तो लाल मिर्च आप अपने स्वाद के हिसाब से डाल सकते हैं। मैंने आधा छोटा चम्मच के जितना लाल मिर्च डाला, साथ में टू टेबल स्पून के जितना धनिया पाउडर, तो दो चम्मच के जितना मैंने धनिया पाउडर डाल दिया। आधा छोटा चम्मच के जितना ये मैंने भुना ज़ीरा पाउडर डाल दिया और एक चौथाई छोटा चम्मच के जितना गरम मसाला, आधा चम्मच के जितना ये मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया। बस एक बार अच्छे से मिला लेंगे ताकि मसाले थोड़े से भुन जाएं। आप देख सकते हैं बेसन की वजह से काफ़ी अच्छी बॉडी मिल गई है। इसे अच्छे से भून लें। फिर इसमें हम टमाटर डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने दो मध्यम आकार के टमाटर काट के डाल दिए हैं। इसे हम थोड़ा सा ढक के, यानी कि लिड नहीं लगाना है आपको, ढकना है बस, पकाएंगे जब तक ये थोड़े से सॉफ्ट ना हो जाएं।
तीन से चार मिनट के बाद जब टमाटर अच्छे से गल जाए तो आपको दो बड़े आकार के उबले हुए आलू हाथ से फोड़ के डाल देने हैं। अगर आपके आलू छोटे आकार के हैं तो आप चार से पाँच भी डाल सकते हैं। इस रेसिपी में उबले हुए आलू ही अच्छे लगते हैं। अगर आप कच्चे आलू की ये सब्ज़ी बनाओगे तो उतने ज़्यादा अच्छे नहीं बनेंगे, तो उबले आलू ही यूज़ करें। आलू डालने के बाद आपको सारी चीज़ें एक बार अच्छे से मिला देनी है और अंदाजे से पानी ऐड करना है, जितनी भी गाढ़ी पतली सब्ज़ी आपको ये चाहिए हो। तो मैंने करीबन सात सौ एम एल के जितना इसमें पानी ऐड किया, पूरा दो ग्लास भर के। इसमें जो हमने बेसन शुरुआत में ऐड किया है उसकी वजह से एक बहुत अच्छा टेक्सचर, बहुत अच्छी बॉडी मिल जाती है सब्ज़ी को, तो बहुत जल्दी ये गाढ़ा हो जाएगा। इसे पकाने में आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, मुश्किल से दो सीटियाँ लगानी है सब्ज़ी में। बाज़ार में जो कचौरी या फिर बेदमी पूरियों के साथ आलू की सब्ज़ी सर्व होती है उसमें एक हल्की सी खटास होती है जो कि बहुत अच्छी कॉम्प्लीमेंट करती है कचौरी को और बेदमी पूरी को। तो उसके लिए इसमें हम एक चम्मच के जितना अमचूर पाउडर ऐड करेंगे और इसी के साथ आधा चम्मच के जितना काला वाला चाट मसाला। आप नॉर्मल वाला जो बाज़ार का चाट मसाला है वो भी डाल सकते हैं। अगर आपको काले वाले चाट मसाले की रेसिपी देखनी है तो ऊपर मैंने आई बटन में लिंक डाल दिया है, या फिर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके वहाँ पे भी काले वाले चाट मसाले के नाम से रेसिपी सर्च कर सकते हैं। इसी के साथ ये मैंने दो चम्मच के जितना कसूरी मेथी ऐड कर दिया। आलू की सब्ज़ी में कसूरी मेथी बहुत अच्छी लगती है तो ज़रूर ऐड करें। नमक स्वादानुसार ऐड कर दें और इसे ढक्कन लगा के आपको प्रेशर कुक करना है दो सीटी आने तक। उससे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि आलू ऑलरेडी पकी हुई है, बहुत जल्दी ये सब्ज़ी बनके तैयार होती है। अब हम तैयारी कर लेते हैं कचौरी की। तो सबसे पहले हम उसकी फिलिंग बनाना शुरू करेंगे, यानी कि उसका आलू तैयार करेंगे, आलू मसाला। तो जैसे समोसे का मसाला होता है बिल्कुल उतना ही आपको चटपटा बनाना है वो, तभी कचौरी अच्छी लगेगी। तो एक पैन में मैंने एक चम्मच के जितना नॉर्मल रिफाइंड ऑयल लिया है, कोई भी कुकिंग ऑयल आप ले सकते हैं, जिसमें इस तरीके से क्रश की हुई मैंने धनिया के बीज ऐड कर दिए एक चम्मच के जितना। एक चम्मच के ही जितना ये मैं सौंफ को भी हल्का सा क्रश करके ऐड कर रही हूँ। तो जो सब्ज़ी है और जो कचौरी है उनमें ऑलमोस्ट सेम मसाले जा रहे हैं, आप देख सकते हैं। हींग मैंने ऐड कर दिया एक चौथाई टीस्पून के जितना। तीन से चार उबले हुए आलू इस तरीके से बारीक काट के डाल दिए। आप चाहे तो हाथ से फोड़ के भी डाल सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करें। तीखापन आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने इसको थोड़ा सा कम ही स्पाइसी रखा है क्योंकि ऑलरेडी मैंने सब्ज़ी में मिर्ची अच्छे से यूज़ की है। बहुत थोड़ी सी लाल मिर्च, अगर आपको तीखा खाना है आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। दो चम्मच के जितना धनिया पाउडर, भुना ज़ीरा पाउडर हल्का सा क्रश किया हुआ, आप साबुत भी डाल सकते हैं। इसे मिला देंगे।
अमचूर पाउडर एक चम्मच के जितना, खटास बराबर होनी चाहिए इसमें। आप देख सकते हैं समोसे की आलू वाला टेक्सचर आने लगा है और नमक स्वाद अनुसार। इसी के साथ थोड़े से मैं चिली फ्लेक्स भी ऐड करती हूँ। तो मैंने मिर्ची पाउडर कम डाला है, चिली फ्लेक्स ज़्यादा डाले हैं और खूब ढेर सारे धनिया पत्ते। तो हमारी फिलिंग ऑलमोस्ट रेडी है। सबसे लास्ट में आपको कसूरी मेथी भी ऐड करना है एक चम्मच के जितना। और ये हमारी आलू बन के रेडी हो गई। अब हम तैयारी कर लेते हैं। कचौरी का जो आटा लगाया जाता है उसके लिए मैंने डेढ़ कप के जितना गेहूँ का आटा लिया। आप मैदे में भी बना सकते हैं, जिसमें मैंने दो चम्मच के जितना सूजी ऐड कर दी, उससे थोड़े से खस्ता क्रिस्पी बनते हैं। आधा चम्मच के जितना अजवाइन को हाथ से मसल के ऐड कर दिया नमक स्वादानुसार, और साथ में चार से पाँच टेबल स्पून के जितना नॉर्मल रिफाइंड ऑयल। ये हम ऑयल लगा रहे हैं, आप घी में भी लगा लगा सकते हैं, बट तेल में थोड़े से उतने ज़्यादा खस्ता नहीं बनते, क्रिस्पी बनते हैं। तो क्रिस्पी और फूली हुई कचौरियों के लिए मैंने तेल से ही मोयन लगाया, बाकी आप घी से भी लगा सकते हैं। कभी-कभी घी से होता है कि बहुत ज़्यादा खस्ता हो जाता है, जो कि बहुत ऑयली फील होता है खाने में, तो इसलिए मैंने तेल से ही मोयन लगाया है। थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके आपको इसका एक डो तैयार कर लेना है। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए इसका डो, तभी आपकी कचौरियाँ एकदम क्रिस्पी बनेंगी। तो आटा मैंने लगा लिया है, थोड़ा सा हार्ड ही है, आप देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं लगाना है, लेकिन नरम तो बिल्कुल भी नहीं लगाना है। तो थोड़ा सा हार्ड आटा मैंने लगाया है। इसे कवर करके 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट के बाद आप फिर से चेक करें, 1 से 2 मिनट के लिए इसे गूंद लें। ऊपर से मैं थोड़ा सा तेल लगा रही हूँ ताकि बनाते वक्त हाथ में चिपके नहीं। तो दो तरीके से आप ये कचौरी बना सकते हैं, एक तो बेल के और दूसरा हाथ से ही। मैं दिखा दे रही हूँ दोनों ही तरीके इसी वीडियो में। लोइयाँ कट कर लें जिस भी साइज़ के आपको कचौरी बनाने हैं। इसे गोल कर लें। अंगूठे से बीच में प्रेस करते हुए आपको इसको घुमाते रहना है ताकि बीच में जगह बने और आप फिल करें अपनी कचौरियों को। आप अगर ये कचौरी मैदे के साथ बनाओगे तो पूरा का पूरा आपको समोसे वाला ही टेस्ट आएगा। मैंने आज इसे गेहूं के आटे और सूजी से बनाया है ताकि थोड़ा सा हेल्दी रहे। हालांकि फ्राई करेंगे हम, लेकिन मैंने गेहूं और सूजी के सॉरी गेहूं के आटे और सूजी से ही बनाया है। इसे कवर कर दें। आप कवर करके एक्स्ट्रा डो हटा भी सकते हैं या फिर बिल्कुल इस तरीके से इसको राउंड करके फ्लैट भी कर सकते हैं।
थोड़ा सा बेल लें। तो ये तो बेलने वाला तरीका था, मैं आपको दूसरा वाला भी तरीका दिखा दे रही हूँ कि अगर आपको बेलना नहीं, थोड़ी सी थिकनेस ज़रूर होनी चाहिए कचौरी में, तभी वो अच्छे से फूलते हैं। बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है। अब ये दूसरा तरीका मैं दिखाने जा रही हूँ कि बिना बेलन के यानी कि बिना रोल के किस तरीके से बनाएं। बहुत ही आसान है। फिल करें जितना भी आपको बीच में भरना है। एक्स्ट्रा डो अगर आपको हटाना है तो आप हटा के वापस से यूज़ कर सकते हैं। इसको सील करें ताकि निकले नहीं फ्राई करते समय। इसे फ्लैट करें और इस तरीके से हाथ से जितना आप फैला सकते हैं, क्योंकि आपने देखा इसके पहले भी मैंने बहुत ज़्यादा बेला नहीं था, उतना हाथ से ही आप फैला लें, बेलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तेल गरम है, इसे डीप फ्राई करेंगे हम। इसे हम डीप फ्राई कर लेंगे धीमी आंच पे पंद्रह से बीस मिनट के लिए, जब तक एकदम करारी खस्ता ना हो जाए और गोल्डन ना हो जाए। इसे हम निकाल लेंगे। फिर उसके बाद इसे हम सर्व कर लेंगे। पत्ते वाले दोने आते हैं, इसमें दो कचौरी रखेंगे और इसके साथ हम आलू की सब्ज़ी सर्व करेंगे। आप देख सकते हैं बहुत ही खस्ता करारी ये बन के निकले और बहुत अच्छे से फूले भी हैं। तो यहाँ पे मैंने आलू की सब्ज़ी डाल दी। ये सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है, हालांकि इसमें हमने अनियन गार्लिक नहीं यूज़ किया। एक बार आप बना के देखिएगा, बहुत ही टेस्टी बन के निकलती है। थोड़ी सी अमचूर और धनिया की चटनी, अगर आपको इसकी रेसिपी देखनी है तो मैंने ऊपर आई बटन में जो वीडियो डाला है उसमें इसकी रेसिपी है। साबूदाने वड़े वाला वीडियो आप देख सकते हैं, उसमें मैंने इसकी पूरी रेसिपी सिखाई है। साथ में अदरक के थोड़े से लच्छे और फ्रेश धनिया पत्ते। तो ये हमारी आलू की सब्ज़ी, आलू की कचौरी की प्लेट बिल्कुल रेडी है। मैं अंदर से भी आपको दिखा दे रही हूँ। ये बहुत ही खस्ता बनते हैं। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताएं कि आपको कैसी लगी। इसी तरीके की और भी रेसिपीज़ देखने के लिए cumin curry को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही में सब्सक्राइब बटन के बगल में जो बेल आइकन है यानी कि घंटी जैसा साइन, उसे भी याद से प्रेस करिएगा। और मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना ना भूलें, जिसका हैंडल है at the rate cumin curry. मैं मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care, bye bye and keep cooking.